लगातार लेटेस्ट एजुकेशनल वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें Insight Study Forum चैनल को और प्रेस करें बेल आइकन में ऑल को सभी नोटिफिकेशंस पाने के लिए।
रक्त की संरचना, रक्त वर्ग, ब्लड बैंक इत्यादि हम पढ़ रहे हैं और इस कड़ी में हम आज बात करेंगे प्लेटलेट्स के बारे में। यानी इससे पहले चार पार्ट अपलोड हो चुके हैं, उसमें हम लोगों ने ब्लड के बारे में RBC, WBC, प्लाज्मा, सीरम के बारे में बात की थी। तो अभी हम बात करते हैं प्लेटलेट्स के बारे में, यानी इसको हिंदी में हम बिंबाणु कहते हैं। प्लेटलेट्स। आपके सामने स्क्रीन पर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लिखे हैं जो बिंबाणु से संबंधित हैं। तो सबसे पहला पॉइंट इसमें है, यह केवल स्तनियों के रक्त में होती है। इसका मतलब क्या है कि जो एनिमल्स होते हैं वो कई प्रकार के होते हैं। जैसे हम लोग मैमल्स हैं, हम लोग स्तनधारी हैं, स्तनी हैं, और कुछ एनिमल्स ऐसे होते हैं जो हवा में उड़ते हैं, उनको हम बोलते हैं पक्षी, यानी वो एवीज की कैटेगरी में आते हैं। उसके बाद में कुछ उभयचर होते हैं जिसको हम एम्फीबिया कहते हैं, और कुछ रेप्टाइल होते हैं जो सरीसृप होते हैं, जो रेंगते हैं, और कुछ ऐसे होते हैं जो मीन वर्ग में आते हैं, जो फिश है, मछली है इत्यादि। तो ये केवल प्लेटलेट्स जो होती हैं वो केवल कहाँ होती हैं? मैमल्स में ही होती हैं, केवल मैमल्स में। उसके बाद इनकी जो सामान्य संख्या होती है वो डेढ़ लाख से साढ़े चार लाख प्रति मिलीमीटर क्यूब रक्त में हो सकती है। और इनका जो व्यास है वो कितना होता है? दो से चार माइक्रोन होता है। उसके बाद में इनमें केंद्रक नहीं पाया जाता है। अगर हम बात करें RBC, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स, तो अगर आपसे पूछे कि केंद्रक इन तीनों कोशिकाओं में से किसमें होता है, तो आप लोग कहेंगे कि डब्ल्यूबीसी में केंद्रक होता है और RBC और प्लेटलेट्स में केंद्रक नहीं पाया जाता है। तो आप ध्यान रखेंगे इनमें केंद्रक नहीं पाया जाता है। इनका आकार कैसा होता है? इनका आकार जो होता है वो अंडाकार या फिर उभयोत्तल होता है, यानी इनका भी आकार जो है वो बड़ा अजीब सा इनका आकार होता है और ये छोटी कोशिकाएं होती हैं एक रूप से। उसके बाद में इनका प्रमुख कार्य की अगर हम बात करें तो रुधिर के स्कंदन, स्कंदन का मतलब होता है क्लॉटिंग, स्कंदन का मतलब क्लॉटिंग होता है। रुधिर के स्कंदन में यानी क्लॉटिंग में सहायता करना होता है। और एक बात जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो ये है, उसको मैंने नोट में लिखा हुआ है, वो ये है कि बिंबाणु यानी प्लेटलेट्स वास्तव में पूर्ण कोशिका नहीं होती। जैसी RBC, डब्ल्यूबीसी पूर्ण कोशिका होती है, वैसी वास्तव में बिंबाणु कोई पूर्ण कोशिका नहीं होती है। यह अस्थि मज्जा की कुछ कोशिकाओं के विखंडन से बने टुकड़ों के रूप में होती हैं और दूसरा पॉइंट ये है कि जब भी किसी व्यक्ति को डेंगू होता है, आप लोगों ने सुना होगा कि किसी व्यक्ति को डेंगू हो गया है तो उसकी प्लेटलेट्स जो है वो लगातार नीचे गिर रही हैं। तो डेंगू के केस में क्या होता है, जब भी किसी को डेंगू होता है तो उसके शरीर में, उसके रक्त में बिंबाणु की संख्या जो सामान्य कितनी होती है, डेढ़ लाख से साढ़े चार लाख होती है। तो डेंगू के केस में उनकी संख्या तेजी से गिरती रहती है और यदि संख्या उनकी बहुत ज़्यादा गिर जाएगी, दस हजार के नीचे गिर जाएगी, तो व्यक्ति मर सकता है। इसीलिए डेंगू के केस में क्या होता है, व्यक्ति जल्दी से मर जाता है क्योंकि उसके शरीर में जो प्लेटलेट्स होती हैं वो बहुत जल्दी गिर जाती हैं और उसी वजह से उसके Blood में, उसके बॉडी में जो ऑर्गन्स होते हैं, लीवर है, स्प्लीन है, उनसे Blood का रिसाव होने लगता है, उनसे Blood निकलना शुरू हो जाता है और उसके बॉडी में जो लीवर किडनी होते हैं, लीवर है, स्प्लीन है, वो सूज जाते हैं, स्वेलिंग कर जाते हैं। इसीलिए डेंगू बहुत ही खतरनाक बीमारी है। तो मैं आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछता हूँ। पहला क्वेश्चन ये है कि डेंगू वायरस से होता है या फिर बैक्टीरिया से होता है? तो आप लोग कमेंट करिए और बताइए कि डेंगू वायरस से होता है या फिर बैक्टीरिया से होता है। क्वेश्चन नंबर टू, डेंगू किस मॉस्किटो के काटने से होता है? ऐसा कौन सा मॉस्किटो है? क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस लगातार सी टेट और यूपी टेट में या फिर सुपर टेट में आते रहते हैं कि डेंगू जो होता है वो किस मॉस्किटो के काटने से होता है। जैसा हम लोग जानते हैं कि जो मॉस्किटो हमको काटते हैं वो फीमेल मॉस्किटो होते हैं, मेल मॉस्किटो हमको नहीं काटता है। फीमेल मॉस्किटो को Blood की आवश्यकता होती है ताकि वो अंडे दे पाए, तो इसीलिए फीमेल मॉस्किटो ही हमारे आसपास रहते हैं, वो हमको काटते रहते हैं। दूसरी बात यह है कि जब भी किसी व्यक्ति को मलेरिया होता है तो उस केस में कौन सा मॉस्किटो उसको काटता है। अब होता क्या है, अलग-अलग डिजीज अलग-अलग वेक्टर, अलग-अलग वाहक फैलाते हैं। तो मलेरिया के केस में कोई दूसरा मॉस्किटो होता है। अगर मैं आपसे बात करूं फाइलेरिया, जिसमें पैर मोटा हो जाता है बहुत ज्यादा, बहुत पेन होता है रोगी को, तो फाइलेरिया कौन सा मॉस्किटो फैलाता है? आप लोग इनके कमेंट में आंसर जरूर करेंगे। रुधिर वर्ग की हम बात करते हैं। रुधिर वर्ग की अगर हम बात करें तो इसमें रुधिर वर्ग की खोज कार्ल लैंडस्टीनर द्वारा की गई थी और इन्होंने Blood ग्रुप ए, बी और ओ की खोज की थी। जो Blood ग्रुप ए बी होता है, यानी जो रक्त वर्ग हमारा ए बी होता है, वो बाद में खोजा गया था, तो उसकी हम बात करेंगे अभी। अगर हम बात करें कि हमारे शरीर में, हमारे शरीर में रक्त में कौन-कौन से प्रकार के प्रोटीन पाए जाते हैं, तो मनुष्य के रुधिर में दो प्रकार के प्रोटीन पाए जाते हैं। एक को हम बोलते हैं प्रतिजन और दूसरे को हम बोलते हैं प्रतिरक्षी। Antigen इसको हम बोलते हैं Antigen और इसे हम कहते हैं एंटीबॉडी।
तो हमारे शरीर में, हमारे रक्त में Antigen होता है और एंटीबॉडी होती है। जैसे मान लीजिए यदि किसी व्यक्ति का रक्त समूह ए है, किसी का बी है, किसी का ओ है, किसी का ए बी है, तो जो Antigen होते हैं, जो प्रतिजन होते हैं, वो रक्त समूह के समान होते हैं। मान लीजिए मेरा ए पॉजिटिव है तो उसमें जो Antigen होंगे वो ए होंगे। किसी का बी होगा तो उसका Antigen क्या होगा, बी होगा। किसी का ए बी होगा तो उसका Antigen क्या होगा, ए बी होगा। लेकिन जो एंटीबॉडी होती हैं वो डिफरेंट बनती हैं। इसको हम समझते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे Antigen की। Antigen यानी प्रतिजन RBC की जीव कला की बाहरी सतह पर चिपके रहते हैं, यानी ये RBC है, ठीक है, ये RBC है और यहाँ पे जो है वो चिपके रहते हैं Antigen, ठीक है, यहाँ पे Antigen चिपके रहते हैं, तो इसको आप ध्यान रखेंगे। अब ये दो प्रकार के होते हैं, कौन कौन से होते हैं? ये होते हैं Antigen ए और Antigen बी, यानी प्रतिजन ए और प्रतिजन बी, ये दो प्रकार के होते हैं। बिल्कुल उसी प्रकार से जो प्रतिरक्षी होती हैं, एंटीबॉडीज भी दो प्रकार की होती हैं, और ये कहाँ पाई जाती हैं? ये पाई जाती है हमारे रक्त प्लाज्मा में। तो आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि Antigen यानी प्रतिजन कहाँ पाए जाते हैं? तो हमारी RBC की लाल रुधिर कणिका की सतह पर पाए जाते हैं। और अगर आपसे क्वेश्चन पूछे कि जो एंटीबॉडी होती है प्रतिरक्षी वो कहाँ पाई जाती हैं, तो वो हमारी रुधिर प्लाज्मा में पाई जाती हैं। आप ध्यान रखेंगे इस बात को। यह भी दो प्रकार के होते हैं, कौन कौन से होते हैं? एक होता है प्रतिरक्षी ए, दूसरा होता है प्रतिरक्षी बी, यानी एंटीबॉडी ए और दूसरा एंटीबॉडी बी होता है। अब यहां पे आप देख रहे होंगे कि इसको हमने डिनोट किया है। जब हम बात करेंगे Antigen की तो वहां पे हम जो सिंबल यूज करेंगे वो होगा कैपिटल ए और कैपिटल बी। जब हम बात करेंगे एंटीबॉडी की यानी प्रतिरक्षी की, वहां पे हम जो सिंबल यूज करेंगे उसको हम डिनोट करेंगे स्मॉल ए और स्मॉल बी में। तो इसके आगे हम देखते हैं, लाल रुधिर कणिकाओं में पाए जाने वाला जो प्रतिजन होता है, Antigen होता है, उसी के आधार पर मनुष्य के रक्त को हम चार वर्गों में विभाजित कर सकते हैं। यानी हमारे Blood में जो Antigen होता है, प्रतिजन होता है, उसी के बेसिस पे हम हमारे Blood को चार वर्गों में विभाजित कर सकते हैं। कौन कौन से वर्ग हो सकते हैं? रुधिर वर्ग ए हो सकता है, बी, ए बी और ओ। इसके अलावा और भी वर्ग हो सकते हैं। जैसे जैसे मनुष्य अन्य रुधिर वर्गों को खोजेगा, और कुछ खोजे भी गए हैं, लेकिन हमें सिर्फ ये चार पढ़ने हैं। जब तक रुधिर वर्गों के बारे में जानकारी नहीं उपलब्ध थी, उससे पहले यदि कोई व्यक्ति को रुधिर की आवश्यकता पड़ती थी, जैसे मान लीजिए किसी व्यक्ति का कुछ एक्सीडेंट हो गया और उसको आकस्मिक में, उसको आपातकालीन में रक्त की आवश्यकता पड़ेगी, लेकिन उस समय रक्त वर्ग के बारे में जानकारी नहीं थी कि किसी का ए था, बी था, ओ था, ये कुछ भी पता नहीं था।
तो उस केस में क्या होता था, बिना किसी जाने किसी दूसरे व्यक्ति का ब्लड किसी उस रोगी को जिसका एक्सीडेंट हुआ है उसको ट्रांसफ्यूज करते थे, उसको चढ़ाते थे। अब होता क्या था, कुछ केस में वो व्यक्ति बचता था और कुछ केस में ऐसे व्यक्ति मर जाते थे, क्योंकि उनके अंदर जो ब्लड ग्रुप थे वो डिफरेंट होते थे, लेकिन जानकारी थी नहीं उसकी, तो वो लोग इस तरीके से। अब होता क्या था, जब संख्या इसकी ज़्यादा बढ़ी, काफ़ी लोग मरना शुरू हो गए, तो फिर कुछ वैज्ञानिकों ने विचार किया और समझा कि उसके अंदर कुछ ऐसे प्रोटीन्स होंगी जो अगर डिफरेंट हो जाएंगी तो व्यक्ति मर जाएगा। तो इसका मतलब ये है कि जैसे मान लीजिए किसी का ब्लड ग्रुप ए है, किसी व्यक्ति का रुधिर का वर्ग ए है और किसी का जो रुधिर वर्ग है वो बी है। ये हमने जान लिया तो हमको पता पड़ गया कि ए बी होता है, लेकिन अगर नहीं पहले पता था तो बहुत से ऐसी घटनाएं घटित हुई जिसमें लोग मर गए। अब होता क्या है, रुधिर वर्ग ए, इसके पास में जो Antigen होगा, इसके पास में जो प्रतिजन होगा वो ए होगा और इसका जो एंटीबॉडी होगा वो बी होगा। तो आप ध्यान रखेंगे इसका जो एंटीबॉडी होगा वो बी होगा। वहीं पे अगर हम बात करें रक्त समूह बी की, तो इसका जो Antigen होगा, इसके पास जो प्रतिजन होगा जो RBC की सतह पर चिपका रहेगा वो क्या होगा, वो बी होगा। लेकिन इसकी जो एंटीबॉडी होगी, जो इसकी प्रतिरक्षा होगी वो क्या होगी, ए होगी। ठीक है, तो इतना आप ध्यान रखेंगे कि अगर ब्लड ग्रुप ए है, रक्त समूह ए है, तो उसका Antigen, उसका प्रतिजन ए रहता है, लेकिन उसका एंटीबॉडी बी हो जाता है। यहाँ पे अगर किसी व्यक्ति का रक्त समूह बी है तो उसका जो Antigen होगा वो बी ही रहेगा, लेकिन एंटीबॉडी ए के लिए बनाता है। अब होता क्या है, जैसे मान लीजिए अगर किसी व्यक्ति का रक्त समूह ए होता, कोई ऐसा व्यक्ति जिसका रक्त समूह ए होता, तो इसका मतलब क्या है कि इसका Antigen भी ए है और इसका एंटीबॉडी भी बी है, तो ये दोनों सेम सेम हो गए। इसका मतलब क्या हुआ कि ये Antigen ए वाले का और इस ए वाले का Antigen कैसा है, सेम सेम है। तो अगर Antigen सेम होगा तो ये ब्लड आपस में डोनेट कर सकते हैं, क्योंकि इसके पास भी एंटीबॉडी बी है और इसके पास में भी एंटीबॉडी बी है, तो कोई दिक्कत नहीं होगी। लेकिन अगर बी वाले ने ए वाले को ब्लड ट्रांसफ्यूज कराया, अगर बी वाले ने ए वाले को ब्लड दिया, तो इसमें क्या होगा, जरा आप यहाँ पे समझिएगा। बी वाले के पास में Antigen क्या है, इसके पास में Antigen बी है, तो जब बी वाला ए वाले को ब्लड देगा तो साथ में बी Antigen भी इसको देगा। तो जैसे Antigen डिफरेंट होगा, इसको ए चाहिए या फिर ओ चाहिए, क्योंकि ओ के पास कोई एंटीबॉडी होती नहीं है। अब इस केस में क्या होगा, जैसे बी Antigen ए के पास आएगा तो Antigen डिफरेंट हो गया, वैसे क्या होगा, इस बी के खिलाफ ये बी Antigen आया ए के पास में, इसके खिलाफ जो ए होगा वो एंटीबॉडी बी प्रोड्यूस कर देगा और इससे क्या होगा, रक्त का थक्का जम जाएगा, Blood क्लॉट हो जाएगा और रुधिर का जो संचरण है वो रुक जाएगा और हमारे टिश्यूज के पास में, ऊतकों के पास में, कोशिकाओं के पास में जो ऑक्सीजन है वो पहुंच नहीं पाएगी और अंततः व्यक्ति मर जाएगा। तो इसीलिए जांच बहुत जरूरी है। तो अब जो स्थिति है वो हर व्यक्ति को, मैक्सिमम से मैक्सिमम लोगों को अपना Blood ग्रुप पता होता है। तो आप लोग कमेंट करिए, बताइए कि आप में से जो लोग वीडियो देख रहे हैं आप में से कितने लोगों को अपना Blood ग्रुप पता है, और अगर नहीं पता है तो आप लोग जाकर के जितनी जल्दी हो पाए उतनी जल्दी जाकर के अपना Blood ग्रुप टेस्ट कराइएगा कि अगर किसी को ज़रूरत पड़ गई तो फिर आप लोग टेस्ट कराएंगे तो टाइम लगेगा वहाँ पे, तो ताकि आप लोग वहाँ पे Blood डोनेट कर पाएँ, ठीक है। और वैसे भी एक साल में एटलीस्ट कम से कम हम दो बार Blood डोनेट कर सकते हैं, उसमें कोई बुराई नहीं है, ठीक है। इस चार्ट की मदद से हम समझेंगे कि कौन से रुधिर वर्ग में कौन सा प्रतिजन होता है, कौन सा प्रतिरक्षी होता है और वो किसको दान कर सकता है और वो किसका Blood ग्रुप ले सकता है। तो हम यहाँ पे समझेंगे। तो सबसे पहले समझते हैं रक्त समूह जो ए है। Blood ग्रुप ए होगा, रुधिर वर्ग ए होगा, उसका जो प्रतिजन है इसको हम इंग्लिश में Antigen कहते हैं। क्या कहते हैं? Antigen कहते हैं इसको हम, और इसको हम इंग्लिश में कहते हैं एंटीबॉडी। तो रुधिर वर्ग ए का Antigen क्या होगा? सेम रहता है, ए रहेगा। रुधिर वर्ग बी का Antigen क्या होगा? इसका बी रहेगा। रुधिर वर्ग ए बी का जो प्रतिजन होगा वो क्या होगा? ए बी रहेगा। यानी जैसा हमने समझा था कि जो रुधिर वर्ग होता है वही उसका प्रतिजन होता है। लेकिन ओ की अगर हम बात करें तो ओ का जो प्रतिजन होगा वो कोई नहीं होता है। तो आप ध्यान रखेंगे ओ के पास में कोई भी Antigen नहीं होता है, यानी ओ के पास में ना तो ए बी होता है, ना तो बी होता है, ना ही ए होता है। तो ये तीनों इसके पास में प्रतिजन नहीं होते हैं, तो आप ध्यान रखेंगे। अब यहां पे हम बात करते हैं कि रुधिर वर्ग ए का प्रतिरक्षी क्या होगा। तो इसका विपरीत होता है तो वो बी होगा, बी का जो प्रतिरक्षी होगा वो ए होगा, और जो ए बी होगा उसका प्रतिरक्षी कोई नहीं होता है। और जो ओ रुधिर वर्ग है इसका प्रतिरक्षी, इसका एंटीबॉडी क्या होगा? वो ए बी होगा।
ए और बी होगा। तो आपने जाना कि रुधिर वर्ग ए का प्रतिजन ए होगा और उसका प्रतिरक्षी बी होगा, रुधिर वर्ग बी का प्रतिजन बी होगा, उसका प्रतिरक्षी ए होगा, रुधिर वर्ग ए बी का प्रतिजन ए बी होगा और इसका कोई प्रतिरक्षी नहीं होता है, और रुधिर वर्ग ओ का प्रतिजन कोई नहीं होता है और इसका प्रतिरक्षी ए और बी होता है। ये हमने समझ लिया। अब हम बात करते हैं कि कौन किसको अपना Blood दे सकता है और कौन किसका Blood ले सकता है आवश्यकता पड़ने पर। तो यहां पे समझते हैं, अगर किसी का रुधिर वर्ग ए है तो वो ए वाले को जिसका ए रक्त समूह है उसको Blood दे सकता है, ठीक है, और जिसके पास में ए बी है उसको भी अपना Blood दे सकता है। अगर किसी का Blood ग्रुप जो है वो बी है तो वो बी वाले को दे सकता है और जिसका ए बी होगा उसको भी दे सकता है। अगर किसी का Blood ग्रुप ए बी है तो वो केवल ए बी को ही दे सकता है, और अगर किसी का रक्त समूह ओ है तो वो ए को भी और बी को भी और ए बी को भी और ओ को भी दे सकता है। इसका मतलब क्या हुआ कि जो Blood ग्रुप ओ है, जो रुधिर वर्ग ओ है, वो क्या है, वो हो जाएगा सर्वदाता, यानी ये ए बी, ए बी और ओ सबको दे सकता है, तो इसीलिए इसको बोलते हैं सर्वदाता। वहीं पे अगर हम बात करें कि जो ए वाला रुधिर वर्ग है वो किसका Blood ले सकता है, तो जो ए वाला रुधिर वर्ग होगा वो ए का Blood ले सकता है और ओ का Blood ले सकता है। बी वाला जो होगा वो बी का Blood ले सकता है और ओ का Blood ले सकता है। ए बी वाला जो होगा वो ए का Blood ले सकता है, बी का Blood ले सकता है, ए बी का Blood ले सकता है और ओ का Blood ले सकता है। और जो ओ वाला होगा वो ओ का Blood ले सकता है। ठीक है, तो यहां पे हमने समझा कि किस तरीके से कौन सा सर्वदाता कौन सर्वग्राही है। तो जो ए बी होता है, ए बी को हम बोलते हैं सर्वग्राही, क्योंकि ये ए बी, ए बी और ओ ये सबका Blood ले सकता है। और ओ को हम बोलते हैं सर्वदाता, क्योंकि ये सबका, सबको Blood दे सकता है। तो हमने इस चार्ट में समझा कि Antigen एंटीबॉडी क्या होते हैं और कौन किसको Blood दे सकता है, कौन किसका Blood ले सकता है।
आप लोग एक बात बताइए, ऐसा क्यों होता है कि जो ए बी होता है वो सर्वग्राही होता है, यानी वो सबका Blood ले सकता है, और जो ओ होता है वो सर्वदाता होता है, वो सबका Blood ले सक, सबको Blood दे सकता है। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि ए बी के पास में ए बी के पास में कोई भी एंटीबॉडी नहीं होती है, ए बी के पास में कोई भी प्रतिरक्षी नहीं होती है, इसीलिए ये सबका Blood ले सकता है। और ओ इसके पास में कोई भी Antigen, कोई भी प्रतिजन नहीं होता है, इसीलिए ये सबको Blood दे सकता है। एक क्वेश्चन सामने आता है, वो ये है कि रुधिर वर्ग का निर्धारण कैसे होता है, मतलब कैसे ये जान मिलता है, कैसे लोग जानते हैं, डॉक्टर जानते हैं कि ये ए वाला है, ये बी वाला है, ये ए बी वाला है, ये ओ वाला है। आखिरकार ये जानकारी मिलती कैसे है? तो हम समझेंगे इस वीडियो में कि किस तरीके से Blood Groups को डिटरमाइन किया जाता है, कौन से ऐसे फैक्टर होते हैं। देखिए, जब भी कभी भी Blood ग्रुप को अगर हमको पता लगाना है कि ये कौन सा Blood ग्रुप है, तो सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, हमें सीरम हमें सीरम की आवश्यकता पड़ेगी। सीरम क्या होता है? सीरम के ऊपर मैंने पिछले वीडियो में बात की थी कि सीरम क्या होता है, पूरा डिटेल में बात की थी सीरम के बारे में। जैसे मान लीजिए कोई व्यक्ति को चोट लग गई है, किसी व्यक्ति को चोट लगी, तो चोट लगने से क्या होगा, चोट लगने से जो रुधिर होगा वो बाहर निकलेगा और थक्का जम जाएगा। तो ये रुधिर बाहर निकला और यहाँ पे क्लोटिंग हो गई, ये थक्का जम गया। अब इस थक्के के ऊपर थक्का जमा हुआ है, थक्के के ऊपर हल्का सा पीला पीला सा पानी की तरह एक पदार्थ होता है, ठीक है, हल्का सा, उसी को हम बोलते हैं सीरम, उसी को हम सीरम बोलते हैं। और सीरम की आवश्यकता पड़ती है रुधिर वर्ग का निर्धारण करने में। कैसे पड़ती, आइए जानते हैं कैसे पड़ती है। होता क्या है, जब भी रुधिर वर्ग को हम डिटरमाइन करते हैं, उसका पता लगाते हैं, तो हम क्या करते हैं, सीरम एंटीबॉडी ए और सीरम एंटीबॉडी बी दो हम लेते हैं। सीरम एंटीबॉडी ए और सीरम एंटीबॉडी बी हम लेते हैं और इसी से हम लगाते हैं पता। तो हम जानते हैं कि किस तरीके से हम सीरम का इस्तेमाल करके रक्त समूह का, रक्त वर्ग का पता लगाते हैं। तो रुधिर वर्ग जांच करने के लिए, जानने के लिए हम क्या करेंगे, हम प्रतिरक्षी ए वाले सीरम और प्रतिरक्षी बी वाले सीरम लेंगे, यानी ऐसा सीरम जिसके अंदर एंटीबॉडी ए होगा और एंटीबॉडी बी होगा, और हम चार स्लाइड लेंगे। उन चार स्लाइड पर हम ये सीरम को डालेंगे। तो आपके सामने जो सीरम, यहाँ पे आपके सामने जो स्लाइड है, इन पे इस सभी चारों स्लाइड पर सीरम ए पड़ा हुआ है और इन सभी चारों स्लाइड पर सीरम बी पड़ा हुआ है। अब हमको किसी व्यक्ति का Blood जांचना है कि उसका Blood का वर्ग क्या है, ए है, बी है, ए बी या फिर ओ है। तो हम क्या करेंगे, हम उसका रक्त लेंगे। तो हमने उसका Blood लिया और हमने Blood उसका लेकर के यहाँ पे गिराया, यानी जो एंटीबॉडी ए वाले सीरम है इस पे हमने गिराया और हमने एंटीबॉडी बी वाले सीरम पर थोड़ा Blood को गिराया। फिर हमने थोड़ा यहाँ पे Blood को गिराया और ऐसे करके हम चारों स्लाइड पे, जिस पे एंटीबॉडी ए और एंटीबॉडी बी होगा, हम चारों स्लाइड पर Blood को डालेंगे और उसके बाद में हम थोड़ा वेट करेंगे, कुछ समय तक हम वेट करेंगे कि उसमें कौन सी रिएक्शन होती है। तो हम रिएक्शन के यानी जो प्रक्रिया होगी उस अभिक्रिया के अनुसार हम ये बता पाएंगे कि उसका Blood ग्रुप क्या है, उसका रक्त समूह क्या है। तो कुछ समय के बाद हमने देखा कि जो प्रतिरक्षी ए सीरम पर हमने कुछ रक्त की बूंदें डाली थी, उस पे क्या हुआ, उस पे एक रिएक्शन हुई और इस पे जितना भी Blood हमने डाला था वो पूरा क्लॉट बन गया, वो थक्का बन गया। ये क्या बन गया, इसका थक्का बन गया, ये क्लॉट हो गया और इसका थक्का नहीं बना। ठीक है, दूसरा हमने देखा कि एंटीबॉडी ए वाले सीरम पे क्लॉट नहीं बना, लेकिन जो एंटीबॉडी बी वाली सीरम थी उस पे क्लॉट बन चुका है, वो रक्त थक्का बन चुका है। उसके बाद हमने क्या किया, हमने किसी दूसरे व्यक्ति का, किसी तीसरे व्यक्ति का Blood लिया और हमने इन पे डाला। तो हमने देखा कि इन दोनों पे, यानी इन दोनों स्लाइड पर क्लॉट बन चुका है, इन दोनों स्लाइड पर थक्का बन चुका है। इन दोनों स्लाइड का जो Blood था वो क्लॉट में बदल चुका है, थक्का में बदल चुका है। और इस पे हमने देखा कि इस पे Blood डालने से थक्का नहीं बना, यानी इस पे थक्का नहीं बना। तो हम इसी के हिसाब से जान चुके हैं कि किस व्यक्ति का Blood ग्रुप ए है। तो जिस वाले, अब यहां पे आप देखिएगा, जिस प्रतिरक्षी ए वाले सीरम पर थक्का बन चुका है, यानी इस पे ए वाले सीरम पे थक्का बना हुआ है, तो इसका जो Blood ग्रुप होगा वो क्या होगा, इसका जो रुधिर वर्ग होगा वो ए होगा, यानी इसका रुधिर वर्ग क्या होगा, ए होगा। और क्योंकि इस वाले पे बी वाले सीरम पर, बी वाले सीरम जो स्लाइड थी उस पर थक्का बना हुआ है, तो इसका रुधिर वर्ग क्या होगा, बी होगा। अब इस पे आप देखिए यहाँ पे क्या हुआ है, इस स्लाइड में दोनों जगह, यानी एंटीबॉडी बी वाले सीरम पर और एंटीबॉडी ए वाले सीरम पर दोनों पे थक्का बना हुआ है, तो ये क्या होगा, ये ब्लड ग्रुप ए बी होगा। और इस पे हमने देखा कि किसी भी स्लाइड पर, किसी भी स्लाइड पर जिस पे एंटीबॉडी ए थी और एंटीबॉडी बी थी, किसी पर भी थक्का नहीं बना हुआ है, तो इसका मतलब क्या है, ये रक्त समूह ओ है। तो इसी तरीके से इस प्रोसेस से हम जानते हैं, डॉक्टर्स जानते हैं कि किस व्यक्ति का ब्लड ग्रुप ए है, किस व्यक्ति का ब्लड ग्रुप बी है, किस व्यक्ति का ब्लड ग्रुप ए बी या फिर ओ है। तो यही प्रक्रिया होती है आमतौर पर है लेबोरेटरी में, जहां पे जांच होती है। तो आप लोगों ने जाना कि किस तरीके से हम जानते हैं कि हमारा जो है रुधिर वर्ग कैसा होता है और ऐसा क्यों होता है। तो I hope कि आप लोगों ने इसको समझा होगा। अगर कोई भी कंफ्यूजन आपके दिमाग में रह गया है तो आप लोग कमेंट करके तुरंत बताइएगा और उसके बाद में मैं कमेंट रीड करूंगा, और अगर कोई कंफ्यूजन ज़्यादा बड़ा होगा तो मैं फिर से आपको थोड़ा रिवाइज करा दूंगा, ठीक है। तो जो भी कुछ अभी हमने सीखा है रुधिर वर्ग के निर्धारण में, तो उससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बिंदु आपके सामने लिखे हुए हैं। जैसा हमने देखा था कि यदि रुधिर केवल प्रतिरक्षी ए वाले सीरम में जमता है तो उसको हम क्या बोलेंगे, वो रुधिर किस वर्ग का है, वो ए वर्ग का है, वो रुधिर ए वर्ग का है। नंबर दूसरा, यदि रुधिर केवल बी प्रतिरक्षी, यदि केवल बी प्रतिरक्षी सीरम में जमता है तो वो किस वर्ग का है, तो वो बी वर्ग का है, ठीक है। केवल कहाँ जमता है, केवल बी प्रतिरक्षी सीरम में जमता है। तीसरा पॉइंट है, यदि दोनों ही रक्त वर्ग सीरम में जम जाता है तो रक्त ए बी वर्ग का होगा, ठीक है। यानी जो दोनों सीरम थे, यदि उन दोनों सीरम में वो जम जा रहा है, ए बी, ए वाले में भी और बी वाले में भी, जिसमें एंटीबॉडी ए और बी थी, तो वो किस वर्ग का होगा, वो ए बी वर्ग का रक्त होगा। और यदि रुधिर किसी भी सीरम में नहीं जमता है तो उस व्यक्ति का रुधिर किस वर्ग का होगा, वो ओ का होगा, ठीक है। तो आप लोगों ने इसको पूरा समझा होगा और I hope कि अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे तो आप लोग लाइक जरूर करिएगा और शेयर करिएगा अपने मित्रों में, अपने फ्रेंड्स में, ताकि मैक्सिमम से मैक्सिमम लोग इसका लाभ उठा सकें, ठीक है। और हमारा प्रयास रहता है कि हम आपको चैप्टर वाइज कराएं, जैसे मैथ आपको चैप्टर वाइज पूरी कराई गई है, उसी प्रकार आपको साइंस भी चैप्टर वाइज पूरी कराई जाएगी, ताकि आप लोग सही तरीके से उसका लाभ उठा सकें और अपने पेपर में अच्छा अटेम्प्ट कर सकें। जैसे चैप्टर फिनिश होगा, जैसे ही कोई अध्याय फिनिश होगा तो उसके कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चंस आपको कराए जाएंगे ताकि आपकी प्रैक्टिस हो पाए, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही था, मिलते हैं अगले वीडियो में और बात करेंगे हम इस चैप्टर से जुड़ी कुछ और बातें, और कोशिश करेंगे कि एक या दो वीडियो में हम इस पूरे चैप्टर को फिनिश कर दें। चैप्टर काफी लंबा था, लेकिन आपके गाइड में हो सकता है कि चैप्टर छोटा आपको लगे, लेकिन चैप्टर बहुत लंबा था, तो इसीलिए चार या पाँच या छः वीडियोस बनेंगे पूरे, और चार पाँच वीडियोस बन चुके हैं। तो कोशिश करूंगा मैं कि एक या दो वीडियो में इसको पूरा चैप्टर को फिनिश मैं कर दूं कम्प्लीटली, और उसके बाद फिर हम कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you very much, thank you, जय हिंद।